नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। सबसे पहले देखेंगे तो हथेली की जो आकृति है ये पूरी तरह से आयताकार है और हथेलियों की जो श्रेणी होती है आकृति के हिसाब से, उसमें ये बहुत श्रेष्ठ किस्म की हथेली है, सबसे उच्च किस्म की हथेली, जिसको दार्शनिक हथेली कहते हैं। जिज्ञासु प्रवृत्ति का व्यक्तित्व रहेगा, एनालिटिकल स्वभाव वाला व्यक्तित्व रहेगा। करियर का मामला अगर हम देखते हैं तो जिसमें बोलने से बहुत ज़्यादा काम चलता हो, शारीरिक मेहनत की ज़रूरत थोड़ा सी कम पड़ती हो, या जिसमें जो है मानसिक मेहनत की ज़रूरत ज़्यादा पड़ती हो, शारीरिक मेहनत की ज़रूरत थोड़ी सी कम पड़ती हो, ऐसा करियर आपके लिए बहुत ज़्यादा सुटेबल रहेगा, तरक्की देने वाला रहेगा और ऐसे कामों में आप बहुत अच्छी कामयाबी को जीवन में हासिल करेंगे, ये निश्चित तौर पे दिखाई दे रहा है। दूसरी बात अगर हथेली में देखें तो आपकी हथेली की जो आभा मंडल है, जो ऑरा है, वो बहुत सुंदर है। चाहे परिस्थितियां कैसी भी हों, लेकिन आने वाले समय में भाग्योदय बहुत अच्छा होगा। और लगभग लगभग जो आपकी लक्ष्मी की रेखा कह रही है उसको भी बताऊंगा मैं। ये कह रहा है कि जीवन काल के ठीक दो वर्षों के बाद, यहाँ पे दो वर्षों के बाद, ठीक दो वर्षों के बाद आपके जीवन में भाग्योदय की स्थिति आ रही है और बहुत ज़्यादा परिवर्तन आपके जीवन के तमाम आयामों पे इसका पड़ रहा है। निश्चित तौर पे आपको कुछ उपाय दूंगा, कुछ क्रियाएं दूंगा, वो जरूर करेंगे तो आपको अपने जीवन काल में फिर पीछे मुड़ना नहीं देखना पड़ेगा, पीछे मुड़ के। यहाँ पे सबसे पहला आपका सवाल है, उसको भी मैं लेता हूं, लेकिन एक चीज मैं बहुत महत्वपूर्ण आपकी हथेली में उसको दिखा लेता हूं। और देखिएगा, यहाँ पे देखेंगे तो इस तरह से बहुत सारी रेखाएं आपकी हथेली में यहाँ पे जो है दिखाई दे रही हैं। ठीक, ये रेखाएं नाड़ी की रेखाएं होती हैं। ये रेखाएं जब उभरती हैं तो इस प्रकार से मुख्य रेखाओं को काटती हुई आगे बढ़ती हैं, लेकिन किसी एक जो है पर्वत पर ये जाती नहीं है।
तो ये राहु को खराब स्थिति में ले आती हैं, राहु राहु को खराब करती है। तो ऐसी स्थिति में ये आपकी बुद्धि को भटका कर रखती हैं। कई बार आपको ये उपाय भी नहीं करने देती हैं, कई नौकरियाँ बदलवा देती हैं। आप सही को गलत और गलत को सही समझेंगे, ऐसी स्थितियाँ ये उत्पन्न कराती है। आपको कभी नौकरी अच्छी लगेगी तो मैनेजमेंट खराब लगेगी, कभी मैनेजमेंट अच्छी लगेगी तो सैलरी कम लगेगी, मतलब कभी भी मन मुताबिक नौकरी ही नहीं मिलेगी। ऐसी स्थितियाँ ये कहीं ना कहीं देता है। क्योंकि राहु खराब करने का मतलब है, आप जानते हैं राहु परिवर्तनशील ग्रह है, इसलिए यह आपके काम एवं व्यवसाय में स्थिरता नहीं आने देता है। ये राहु का प्रमुख कार्य है। और भी बहुत सारी चीजें हैं, इस पे हम चर्चा करते हैं। एक बहुत महत्वपूर्ण जो है सूचना आपको देना चाहता हूं। अभी तक मेरा दस वर्षों से अधिक का जो रिसर्च है, जो अनुसंधान है, जो शोध है हस्तरेखा पे, उसको आपके सामने लाने के लिए हमने एक नया यूट्यूब चैनल खोला है, Astro Bhaskar. उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। अगर बारीकी से आप वास्तविक रूप में हस्तरेखा को जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं या इसमें आप रुचि रखते हैं, इसके रहस्यों को बेहतरीन तरीके से जानना चाहते हैं और अपनी हथेली को बारीकी से देख के ज्योतिष के मुताबिक अपने जीवन के तमाम आयामों को जो है सही करना चाहते हैं या सीख रहे हैं, तो आपके लिए वो चैनल बहुत अच्छा है, बहुत फायदेमंद है। छोटी-छोटी वीडियो के माध्यम से जो लोगों के जीवन में घट रहा है, उन लकीरों की वजह से, चाहे वो सड़क के किनारे पे हो, चाहे महलों की ऊंचाई में हो, उसमें हर क्षेत्र के लोग हैं। राजनीति के बड़े धुरंधर लोग, लोगों की वास्तविक प्रैक्टिकल हथेली उसमें है। बड़े-बड़े उद्योगपति जो है, जिनसे मैं प्रैक्टिकल रूप में मिला हूँ, उनकी रियल हथेली का वो भाग उसमें है। जो विज्ञान का क्षेत्र है, शिक्षा का क्षेत्र है और भी तमाम क्षेत्र हैं, उनसे संबंधित जो लोग हैं उनकी वास्तविक हथेली का वो चिन्ह मैं वहां पे छोटी-छोटी वीडियो के माध्यम से दे रहा हूं। और उसके कम्युनिटी में शास्त्र के अनुसार उसके एक लेख लिख के भी आपको उसमें दे रहा हूं। तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, अभी चले जाइएगा, बाद में देखिएगा वीडियो, और उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
और उससे अपना फायदा उठाएगा। दूसरी बात हम करते हैं, देखते हैं, देखिएगा जब भी ये रेखाएं आगे बढ़ती हैं तो सबसे पहले आप देख रहे हैं कि जीवन की लकीर को काटती हैं। मैं आपके सवाल भी लूंगा, लेकिन सबसे पहले ये समझाने वाली चीज है। तो इसका मतलब होता है सबसे पहली मुश्किल व्यक्ति के जीवन में ये आती है कि उसको कदम कदम पर मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। फिर ये आपकी करियर और धन की रेखा को काटती है, तो पैसे रुपए को लेके, रोटी रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह व्यक्ति को उतार चढ़ाव झेलना पड़ता है। फिर ये मस्तिष्क की लकीर को काटती है, तो दिन रात व्यक्ति सोचने वाले प्रवृत्ति का हो जाता है, बहुत ज्यादा कल्पना वा-, कल्पना करने वाला प्रवृत्ति का हो जाता है, बहुत ज्यादा डिप्रेशन व्यक्ति के जीवन में आ जाता है, तनाव बहुत ज्यादा व्यक्ति को घेर लेता है और उसकी सीमा तक को ये पार कर लेता है। फिर ये कहीं पे जो है आपकी हृदय रेखा को काट रहा है, तो जो रिश्तों का चरम सुख का भोग है उसके बीच में ये परिस्थितियां खड़ी करता है, व्यक्ति को उस चरम सुख का भोग नहीं देने देता है। अब एक चीज देखिएगा, यहाँ पे एक और घटना घटित होती इससे आप खुद देख लीजिएगा। जब इस प्रकार से यहाँ पे ये कटकटाव की स्थिति हो, ये राहु का पर्वत है और गुणा का इस प्रकार चिन्ह बन जाए जैसे आपकी हथेली में हो, तो आपकी जीवन में कुछ चीजें बता रहा हूं, अगर इसका प्रभाव पड़ता तो होगा ही होगा। क्या चीज? सबसे पहले अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो ये नौकरी में बहुत ज्यादा अड़चने देता है, नौकरी करनी मुश्किल हो जाती है या नौकरी छूट जाती है। अगर आप व्यापार कर रहे हैं तो अचानक ऐसी स्थिति आ जाती है कि भयंकर उतार चढ़ाव व्यक्ति को झेलने पड़ते हैं, ठीक है ना, या नौकरी चली जाती है। दोस्ती दूसरा ये इससे अगर थोड़ा आप बच गए या ना भी बचे तो भी ये कई बार धन के नुकसान को दिखाता है, बहुत बड़ा धन का नुकसान हो जाता है, या व्यक्ति कर्जे में डूब जाता है, कर्जे से मुक्ति नहीं ले पाता है, बहुत ज्यादा दलदल में उसके फंस जाता है। अगर इससे थोड़ा आप बच गए तो मैंने ये देखा है व्यक्ति किसी वाद विवाद में ऐसा फंसता है, चाहे मियाँ बीबी का हो चाहे अन्य चीज का हो, कि कोर्ट कचहरी का मामला उसको झेलना पड़ता है, चप्पलें घिस जाती है, लेकिन उसका निर्णय निकलना बड़ा मुश्किल हो जाता है, राहत नहीं मिलती है।
अगर कभी कभार आप इससे बच गए तो मैंने कई बार देखा कि या व्यक्ति का या परिवार में किसी और का किसी न किसी का चीर फाड़ होता है, मानी ऑपरेशन वगैरह कहीं ना कहीं होता है, या रहस्यमयी बीमारी व्यक्ति को पकड़ लेती है, समझ में नहीं आता है बीमारी आई कहाँ से है, इसका इलाज क्या है, वो पकड़ में नहीं आती है। अगर आ भी गई, व्यक्ति दवाई खाता रहता है लेकिन सही से जो है उसका फायदा नहीं मिल पाता है। ये राहु है, ये इन चीज़ों को हमेशा जो है मनी आपके व्यवसाय को मैंने पहले भी कहा है, आपके काम और व्यवसाय में स्थिरता नहीं आने देता है, जीवन के तमाम आयामों को अस्थिर कर लेता है, ये इसकी खासियत है। ठीक, अब हम चलते हैं आपके सवालों पे। आपने पहला सवाल पूछा है, मेरे पर झूठे केस लगाया है और जीतने के लिए आप उपाय बताएं। अब मैंने केस का पहले ही बता दिया है कि जब ये हो जाता है तो करा किसी ने, भरा किसी ने, बिना वजह का व्यक्ति जो है झमेलों में फंस जाता है और उससे उबरना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसका मैं आपको उपाय दूंगा, उसको विधिवत तरीके से करेंगे तो राहु की जो तमाम प्रकार की परेशानियां खड़ी कर रहा है उससे आपको राहत मिलेगी। ठीक है, इस उपाय को दूंगा। दूसरा, आप कहते हैं नौकरी में एक कंपनी में टिक के नहीं कर पाता, अच्छी नौकरी के चांस है, उपाय बताइए। अब ये भी इसी का धरा हुआ मैंने बता दिया सारा कुछ कि ये परिवर्तनशील ग्रह है, या तो नौकरी अच्छी लगेगी तो मेरे मैनेजमेंट खराब लगेगा, मैनेजमेंट अच्छा लगेगा तो सैलरी कम लगेगी, मानी मन मुताबिक नौकरी नहीं मिल पाती है। तो इसका उपाय करने पर ही चीज़ें ठीक होंगी। तीसरा, मेरे जीवन में मान सम्मान और पैसा होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, लेकिन अभी दो वर्षों की स्थिति अगर मैं देखूं तो आपका जो मुख्य ग्रह है देवगुरु बृहस्पति, ध्यान से देखिएगा, ये यहाँ पे शनि की तरफ धीरे धीरे दृष्टिगोचर कर रहा है। जब ये शनि की तरफ दृष्टिगोचर करता है, देखता है, तो जो दाम्पत्य जीवन है या परिवार है उसको लेके कहीं ना कहीं व्यक्ति के जीवन में या तो चिंताएं रहती हैं या उसका चरम सुख का भोग नहीं कर पाता है, वजह चाहे कुछ भी हो। अगर ये इस प्रकार से धीरे धीरे हल्का सही से ऊर्जा रिलीज न कर ले और उसके साथ इस प्रकार की चीजें आ जाए तो कहीं ना कहीं व्यक्ति के मान सम्मान को ये ठेस पहुंचाता है। तो ये वास्तविक वजह है। अब आपने कहा कि मान सम्मान या पैसा होगा कि नहीं होगा। अब यहाँ पे देखिएगा, चंद्रमा से निकल करके आपकी एक रेखा आगे बढ़ रही है, लेकिन एकाएक हृदय रेखा में मिल रही है, आगे नहीं जा रही है। ये भयंकर चीज होती है।
ऐसे में व्यक्ति भावनाओं की वशीभूत होकर गलत निर्णय ले लेता है और उस गलत निर्णय के कारण अपनी स्वयं की डेवलपमेंट को, स्वयं की प्रोग्रेस को बाधित कर लेता है और फिर उस डेवलपमेंट को पाना, उस प्रोग्रेस को पाना मुश्किल हो जाता, मानी अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मारता है। तो ऐसे में करियर और धन का जो मामला है उसमें स्टेबिलिटी पाने के लिए, स्थायित्व प्राप्त करने के लिए आपको मैं एक साधना दे रहा हूं, उस साधना को जरूर करें। और अगर आपने वो साधना बहुत शानदार तरीके से कर ली और क्रियाएं बेहतरीन तरीके से कर ली, तो जैसा ये चंद्रमा से निकल रहा है अपने शनि स्थान पे पहुंचेगा, ये पहुंचेगा 45वें वर्ष के बाद या 45वें वर्ष से आपके जीवन में ये स्थितियां आएंगी। जब भी ये पहुंचेगा 45वें या 46वें वर्ष में, वो आपके उपाय के ऊपर डिपेंड करेगा और क्रियाओं के ऊपर डिपेंड करेगा, तो आपके जीवन में कुछ खास घटनाएं घटेंगी। एक तो इसके कारण क्या होगा, चंद्रमा का और शनि का प्रभाव पड़ रहा है। शनि क्या है, मकान का भी कारक है, ठीक है ना। ऐसे में सबसे पहले ये कहीं ना कहीं आपको घर के सुख देने की कोशिश करेगा। ऐसे में ये होगा कि प्रत्येक दिन आपके पास धन आएगा, प्रत्येक दिन कितना आएगा आपके मस्तिष्क शक्ति और आपकी योग्यता के अनुसार आएगा, लेकिन प्रत्येक दिन धन आएगा। अगर आप लंबे समय से सोच रहे हैं कि एक चार पहिया वाला वाहन मेरा हो, लेकिन नहीं हो पा रहा है लाख कोशिश करने पर भी, तो भी आपको जो है इस रेखा के प्रबल होने पे 45वें या 46वें वर्ष में होगा ये, और आपके जीवन काल के 50वें वर्ष तक ये अपना फल देगा। ये चीजें घटित होंगी तो आपको अपने वाहन का सुख मिलेगा। लंबे दौर से आप सोच रहे हैं कि मेरा घर बने घर बने, लेकिन रास्ता नहीं मिल पा रहा है, आप एक अंधेरे में छटपटा रहे हैं, लेकिन अगर ये रेखा ठीक हो जाती है और हंड्रेड परसेंट होगी, मैं ऐसा उपाय आपको दूंगा, लेकिन करोगे जिस भाव से वही होगा, इस बात का ध्यान रखना। तो अपने घर का या तो नींव रख लेंगे या घर बना के तैयार कर लेंगे। अगर बहुत लंबे समय से आप अपने जो है जिसको कहते हैं ना व्यवसाय को खड़ा करना चाहते हैं, लेकिन नहीं कर पा रहे हैं, तो 45 से 50 के बीच में यो योग बन रहा है, या तो व्यवसाय खड़ा कर लेंगे और उसका विस्तार और फैलाव भी कर लेंगे। ये बहुत अच्छा योग आपके जीवन में बन रहा है, तो निश्चित तौर पे मान सम्मान, प्रतिष्ठा और पैसा होगा। ठीक, अब आप चौथा सवाल लिखते हैं, मैं अपनी वाइफ को कपड़ों की दुकान करना चाहता हूं, सफलता मिलेगी कि नहीं मिलेगी, वो उनके हाथ से पता चलेगा। लेकिन अगर आप उनको खाली दुकान में बैठाएं और अपने नाम से करें तो निश्चित तौर पे आपका जिस प्रकार का शुक्र है ये यकीनन आपको लाभ देगा। विशेषकर रेडीमेड कपड़े हैं, ब्यूटी इंडस्ट्री का काम है, ठीक है ना, और जो है ब्यूटी इंडस्ट्री हुआ, रेडीमेड कपड़े हो गए, और एक और है जो लग्जरी आइटम का काम, ये चीज़ें आपको बहुत अच्छी स्थिति में ले जाएगा और यही काम आपको जो है तरक्की देगा। लेकिन वास्तविक रूप में एक स्मूथ तरीके से एक स्टेबिलिटी की अवस्था में तभी आएंगे आप जब आपकी करियर और धन की रेखा एक अच्छी स्थिति में पहुंचेगा। मेन रेखा यही है आपकी हथेली में और इसी का सबसे बड़ा प्रभाव आपके जीवन पर पड़ेगा। पांचवा सवाल आप लिखते हैं कि आने वाले समय में गोट फार्म खोलना चाहता हूं, अच्छा अच्छा चले उपाय बताइए। देखिएगा भाई, मेरे हिसाब से तो अभी जिस प्रकार से मैं जो है कह रहा हूँ, जैसे आपकी हथेली की स्थिति है, अभी दो साल तक आप जो है इसमें पैसा ना बर्बाद ना करें तो बहुत अच्छा रहेगा। कितना भी उपाय कर ले बहुत अच्छा नहीं चलेगा, ठीक है। छठवां, मेरी इच्छा जमीन लेने की है, क्या ले पाऊंगा? हंड्रेड परसेंट ले पाओगे, लेकिन जो अच्छे योग बन रहे हैं ये फोर्टी सिक्स से लेके और पचास के बीच में बन रहे हैं। उससे पहले अगर ले रहे हैं तो बड़ा सोच समझ कर ले। वो जो ज़मीन आप लेंगे वो कहीं ना कहीं वाद विवाद वाली हो सकती है, तो इन बातों का आप निश्चित तौर पे ध्यान रखिएगा। ये थे आपके सवाल और हमारे उत्तर, ठीक। अब कुछ अन्य चीजें आपकी हथेली में देख लेते हैं कि वास्तव में क्या है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे आपकी मस्तिष्क रेखा बहुत शानदार है, अंत में दो भागों में विभक्त है। बहुत शानदार होने का मतलब है कि बौद्धिक स्तर आपका बहुत अच्छा रहेगा और जब बौद्धिक स्तर अच्छा रहेगा तो सफलता ऊंचे किस्म की होगी। अंत में दो भागों में विभक्त होने का मतलब है कई क्षेत्रों से अर्थोपार्जन करने का आप प्रयास कर रहे हैं और आगे जाके सफलता मिलेगी, ये निश्चित है। चंद्रमा का सीधा प्रभाव पड़ रहा है तो वर्तमान में कहाँ कुछ अलग है। प्रायो बहुत ज्यादा सोचने वाले इंसान हो गए हैं, ज्यादातर हमेशा कल्पनाओं में डूबे रहने वाले व्यक्ति हो गए हैं और वर्तमान में आपका जो मन है वो भी एकाग्रचित कम हो पा रहा है, लेकिन आगे चलकर बहुत अच्छी सफलता आपको मिलेगी, इसमें कोई दो राय नहीं दिखाई दे रहा है। दूसरी चीज अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो आपका जो ये सूर्य रेखा आ रही है, यहाँ से निकल करके एक रेखा इसको काट रही है और एक यहाँ पे भी काट रही है। भले ही त्रिभुज बन रहा है लेकिन ये कटकटाव की स्थिति बता रही है।
कि कहीं ना कहीं आप अपने जीवन काल में कुछ बदलाव करने वाले हैं, अपने कार्य क्षेत्र में बदलाव करने का आप प्रयास कर रहे हैं, लेकिन उसमें बहुत बड़ी सफलता आपको हासिल नहीं हो पा रही है। अब इसमें मैं दिव्य सूर्य क्रिया दूंगा, क्योंकि सूर्य की अपनी महिमा है, जब तक सूर्य ठीक नहीं होगा कुछ कर नहीं पाओगे। अब ये रेखा भी सूर्य पे आ रही है, कहाँ से आ रही है? शनि से आ रही है। सबसे ज्यादा प्रभाव इस पर भाग्य स्थान का पड़ रहा है। ऐसी स्थिति में अगर ऐसा व्यक्ति जो है जुडिशरी और मैनेजमेंट के क्षेत्र में काम करता है तो ऐसे लोगों को निश्चित रूप से ये सफलता दिलाती है। जीवन काल में थोड़ा आपको रहस्यमय बना के रखेगी, लेकिन कुछ मामलों में हमेशा उदासीन रखेगी। लेकिन आगे चलकर संत प्रवृत्ति का रहेंगे व्यक्ति, तेजस्वी रहेंगे, बहुत अच्छी बुद्धिमत्ता के व्यक्ति रहेंगे, आत्मज्ञान की बहुत अच्छी प्राप्ति होने वाली है आपको। आपको आत्म साक्षात्कार के लिए कहीं जाना नहीं पड़ेगा। आप अपने आप को बहुत जल्दी जानने वाले हैं, आप कौन हैं, क्या करने आए हैं और किस लिए इस धरती पर आए हैं। और ये अध्यात्म की शुरुआत आपके जीवन में 46 ईयर से बहुत ग्रोथ कर जाएगी, अपने चरम सीमा में रहेगी और उस टाइम आपको भगवती लक्ष्मी की भी बड़ी कृपा होगी। और ये लक्ष्मी आपके स्वास्थ्य है, आपके आरोग्य है, आपके तंदुरुस्ती पे तो बहुत अच्छा प्रभाव डालेगी, साथ में आपके काम पर, आपके जो है धन पर ये और भी ज़्यादा प्रभाव डालेगी। आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा पे, आपके पारिवारिक जीवन में, आपकी जो है पारिवारिक है, सामाजिक है और धार्मिक जीवन है, इस पे भी बहुत अच्छा प्रभाव ये देगा और कुछ चीज़ों को ये बहुत अच्छी उभारेगी। आपके जीवन की अंदरूनी जो खुशियां हैं उसको एक अलग तरह से उभारेगी, जिससे कहते हैं ना कि एक मानसिक संतुलन तो बनेगा ही बनेगा, आंतरिक खुशियां भी उभरेंगी और जीवन में ऊर्जा है, उत्साह का नई तरीके से सर्जन होंगे। बहुत लंबे दौर से अटके हुए काम आपके पूरे होते हुए आपको दिखाई देंगे। जो काम आपने कभी सोचा भी नहीं होगे वो कहीं ना कहीं आपको बेहतरीन तरीके से बनते हुए दिखाई देंगे। लेकिन अभी दो वर्षों तक आपको थोड़ा सा जो है संभल के भी चलना है, जल्दबाजी से विशेषकर उतावलेपन से और भावनाओं की बसीभूत होकर बड़े निर्णय लेने से आपको थोड़ा बच के चलना पड़ेगा और पैसों के मामले में भी कहीं ना कहीं आपको थोड़ा संभल कर चलना पड़ेगा।
ठीक है ना। और रिश्तों के मामले में भी आपको थोड़ा संभल के चलना पड़ेगा, तो चीजें कंट्रोल में रहेंगी। दूसरा देखेंगे, इसमें बृहस्पति का भी प्रभाव पड़ रहा है। अगर आप शिक्षा के क्षेत्र में काम कर रहे होंगे तो बड़ा नाम कमाएंगे, काउंसलिंग का काम कर रहे होंगे तो बड़ी सफलता मिलेगी। और अगर आपका बृहस्पति बहुत सुंदर अवस्था में आगे आता है, दिव्य योग ध्यान क्रिया, दिव्य सूर्य क्रिया करने से और इसका उपाय करने से जो है निश्चित तौर पे इस पे बृहस्पति का प्रभाव पड़ेगा, तो आपका उठना बैठना बड़े लोगों के साथ या समाज में जो बहुत प्रतिष्ठित है ऐसे लोगों का साथ हो जाएगा। यानी कि समाज के बहुत बड़े प्रतिष्ठित लोगों के साथ आपका जुड़ाव होने वाला है। ये रेखाएं यहाँ पे दिखाई दे रही हैं, ठीक है। अब हम जो है आपकी हृदय रेखा को अगर देखें तो हृदय रेखा आपकी थोड़ा सा आपकी महत्वाकांक्षाओं को बहुत ज़्यादा बढ़ाती हुई दिखाई दे रही है। आपकी सोच बहुत आगे बढ़ने की रहेगी, आपकी इच्छा भी बहुत टॉप लेवल तक पहुंचने की रहेगी और इसके लिए इन किन प्रकार जो भी आपको करना पड़े वो करेंगे। जन्म स्थान से दूर आपकी उन्नति है, जन्म स्थान में रहकर उन्नति नहीं है, एक साधारण व्यक्ति बन के रह जाएंगे, ये दिखाई दे रही है, ठीक है ना। हाँ, जीवन का अगर हम बात करें कि जो मुख्य उद्देश्य होता है मुक्त को प्राप्त होना, आप धार्मिक और आध्यात्मिक प्रवृत्ति के व्यक्ति रहेंगे और अंत में मोक्ष की प्राप्ति होगी। यहाँ पे देखेंगे तो एक चीज तो रहेगी आपके जीवन में, स्वास्थ्य के, आरोग्य के और तंदुरुस्ती के मामले में आपको थोड़ा सा जो है सजग रहना पड़ेगा। बहुत बड़ा कष्ट तो नहीं है, बहुत बड़ी बीमारी और लाइलाज बीमारी तो नहीं है, लेकिन कोई ना कोई चीज स्वास्थ्य में लगी रहेगी, ये चीज यहाँ पे दिखाई दे रही है। लेकिन आगे चलकर आप अपने व्यवसाय में बहुत बड़ी उन्नति करने वाले हैं, ये भी दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे देखेंगे जो इस तरह की चीजें बन रही है ये भी अपने आप में बहुत अच्छी हैं। इसके बारे में तो मैंने पहले ही बता दिया है। धन कमाने की ललक बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रहा है, बहुत छोटा है। तो धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में काफ़ी कमी दिखाई दे रही है। जहां तक हो सके नाखून बढ़ाएं तो लाभ होगा। धन को हमेशा बचा के चले, इनके बीच में गैप है, तो बुढ़ापे में धन के मामले में संघर्ष की स्थिति बनी रह सकती है, तो इसको थोड़ा सा संभाल के चले।
यहाँ पे ये इस तरफ झुक रही है तो यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा बहुत ज़्यादा रहेगी। ये इस तरफ से यहाँ पे झुक रही है तो कामयाबी तो आपको प्राप्त होगी ही, लेकिन बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में सफलता मिलेगी और कई बार आपको दौड़ा धूपी का काम भी करना पड़ेगा। धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी रहेंगी और ईश्वर में विश्वास बना रहेगा। धन और यश की भूख रहेगी। पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत जरूरी है और जीवन का मुख्य उद्देश्य भी यही रहेगा। यहाँ पे ये स्पष्ट तरीके से दिखाई दे रहा है। एक सुखद जीवन जीने की चाह रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व रहेगा। एक बहुत बड़ा योग बन रहा है। यहाँ पे दो रेखाएं स्पष्ट तरीके से उभर रही है, यहाँ पे कोबड़ बन रही है, यहाँ से निकल करके रेखा शनि स्थान की तरफ जा रही है। जीवन में 56 के बाद या 56 से, ठीक है ना, यहाँ पे या तो 56 से होगा या तो 46 से होगा, ये आपके उपाय के ऊपर डिपेंड करता है। वैसे संभावना 46 से है। क्या होगा, आपको अचानक जीवन में बहुत बड़ी तरक्की मिलेगी। अचानक जीवन में ये तरक्की को दिखा रहा है। धन है, प्रतिष्ठा है, मान सम्मान है, सभी चीजों में ये बढ़ोतरी को दिखा रहा है। ये होगा ही होगा। आप अपने जीवन काल में इस योग के आने पर निर्धन नहीं रहेंगे, गरीब नहीं रहेंगे, लेकिन आपके अंदर ईगो प्रॉब्लम आ जाएगा, उससे आपको थोड़ा संभल कर चलना है। लेकिन आप धार्मिक भी बहुत ज्यादा हो जाएंगे, धर्म कर्म के कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। दान पुण्य से संबंधित चीजों में ये अच्छा दिखा रहा है। धन के लिए ये योग बहुत अच्छा कहलाता है। व्यवसाय इत्यादि चीजों को दिखा रहा है और व्यवसाय में विशेष प्रकार की सफलता को भी दिखा रहा है और ज्यादातर इसकी पॉसिबिलिटी बन रखी है 46 ईयर से। तो उपाय करना शुरू करें। खुद के बलबूते पे ही आप अपने जीवन काल में सफलता की प्राप्ति करेंगे। अभी 18 महीने तक थोड़ा उतार चढ़ाव, थोड़ा संघर्ष की स्थिति भी रहेगी और तीन चीजें जो मैंने बताई है उनसे संभल के रहना है। शुक्र आपका अच्छा है, पीछे की तरफ देख रहा है तो घूमने फिरने का शौक भी आगे आएगा और ये बेहतर चीजें देगा। निम्न मंगल थोड़ा सा गुस्सा ज्यादा दे देता है, क्षणभंगुर वाला।
और या चिड़चिड़ापन या कन्फ्यूजन, उलझन, दुविधा और निर्णय लेने की ताकत में क्षीणता देता है। सही से डिसीजन ऐसा व्यक्ति नहीं कर पाता है कि किस तरफ हमें जाना चाहिए और क्या करना चाहिए। बृहस्पति धीरे धीरे अच्छी अवस्था में तो आ रहा है, लेकिन थोड़ा सा मैं उपाय दूंगा, उसको जरूर करें। शनि की स्थिति वैसे अच्छी है। सूर्य को थोड़ा सा आपको ठीक करना पड़ेगा। छोटा काम भी करेंगे, नीम फीम पाने की इच्छा रहेगी। हरी सब्जी है, हरे फल है और हरी दाल का सेवन ज़्यादा करें तो लाभ होगा। चंद्रमा की स्थिति बहुत अच्छी नहीं कहा जा सकता है। ये अभी 18 महीने तक आपके जीवन में थोड़ा प्रभाव डालेगा। हो सकता है थोड़ा सा मन को गड़बड़ रखे या मानसिक परेशानी से ग्रसित रहें। कई बार बहुत ज़्यादा भावुकता आ सकती है या इमोशनली थोड़ा परेशान हो सकते हैं। कभी-कभी मन अच्छा नहीं रहेगा और मन से जुड़ा हुआ हुआ होता है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, इसलिए मन सही नहीं होगा तो पेट की हल्की फुल्की दिक्कतें आ सकती हैं और नींद आने में भी कभी-कभी आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो इसके लिए भी एक छोटा सा उपाय क्रिया दे रहा हूं, जरूर करें। देखा जाए तो वास्तविक रूप में मैंने बड़ी गहनता से आपकी हथेली का अध्ययन करके आपको बता दिया है और जो उपाय है वो विधिवत तरीके से लिख करके ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूं। आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको लाभ होगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।